नमस्कार एंड स्वागत है सभी फैंटेसी प्लेयरों का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम कवर करेंगे आईपीएल मैच नंबर सेवन, जो कि होने वाला है GT versus DC, Gujarat versus Delhi. Home ground होएगा दिल्ली का दोस्तों, ठीक है। और मेजरली अपन देखते हैं जहाँ पे होम ग्राउंड होता है ना, वहाँ की टीम अच्छा परफॉर्मेंस दिखा देती है। हाँ, हम ऐसा कह सकते हैं कि लास्ट तीन साल से बाद में ना आईपीएल मैचेस हो रहे हैं, मतलब ईच एंड एवरी टीम के होम ग्राउंड पे। रिसेंटली अपन बात करेंगे भाई अरुण जेटली में मतलब कि क्या मतलब कि स्कोर बोर्ड बना है, कितने विकेट फर्स्ट इनिंग में गिरे हैं, कितने विकेट सेकंड इनिंग में गिरे हैं, कौन कैप्टन बनेगा, बैट्समैन बनेगा, ऑलराउंडर बनेगा या फिर बॉलर बनेगा, सारी बातें करेंगे। मतलब कि जो प्लेयर लास्ट मैच के अंदर फ्लॉप हुए थे वो इस मैच के अंदर चलेंगे या फिर नहीं चलेंगे, सारी चीज़ें की हम बात करेंगे दोस्तों, ठीक है ना। और हम सारे प्लेयर की वीकनेस की बात करेंगे भाई कौन से बैट्समैन की क्या दिक्कत है, जैसे कि डेविड वार्नर को लेग ब्रेक्स की दिक्कत है तो ओपोनेंट में लेग ब्रेक कौन है, राशिद खान है। बस ऐसी बातें हम बात करेंगे, ठीक है। तो हम स्टार्ट कर लेते हैं अपने वेन्यू रिकॉर्ड। तो वेन्यू रिकॉर्ड क्या कहता है कि दोस्तों यहाँ पे जो टीम चेस करती है ना वो स्लाइटली अच्छा करती है in comparison to batting first. Batting first करती है जो टीम है ना 190 195 का स्कोर टारगेट दे देती है ओपोनेंट को, लेकिन यहाँ पे चेसिंग करते समय विकेट तीन और चार गिरते हैं और टीम चेस कर लेती है ना। यहाँ पे रिसेंटली एक इंटरनेशनल मैच होता अफ्रीका वर्सेस इंडिया का, जहाँ पे राइली रोसो ने शायद तक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे राइली रोसो एक ऐसे बैट्समैन है जो कि मिस एंड हिट टाइप के बैट्समैन है, सिर्फ वो मारना जानते हैं। राइली रोसो हिटिंग के लिए जाने जाते हैं, ना ये सिंगल लेते हैं या डबल लेते हैं, सिर्फ छक्कों और चौकों पे विश्वास करने वाला बल्लेबाज है राइली रोसो। तो देखो जहाँ पे राइली रोसो जैसे बैट्समैन अच्छा स्कोर कर सकते हैं ना, तो वहाँ पे शुभमन गिल, मिचेल मार्श जैसे प्लेयर अच्छा कर सकते हैं। और मेजरली तो मैं तो कहता हूँ कि जो प्लेयर लास्ट मैच में जीरो रन पे आउट हुआ है ना, उसको कैप्टन बना दो दोस्तों, सीधी सी बात है। तो मिचेल मार्श आपके लिए डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं दोस्तों कैप्टनसी के लिए। तो अपन कैप्टन वाइस कैप्टन की स्लाइटली बाद में बात करेंगे, सबसे पहले चलते हैं अपने telegram चैनल पर। दोस्तों ये हमारा telegram चैनल है, यहाँ पे लास्ट मैच में स्मॉल लीग टीम आपको प्रोवाइड की गई थी, बहुत ही अच्छी स्मॉल लीग टीम बनी थी, मतलब कि वन थाउजेंड की तो ग्रैंड लीग थी, only one sixty one fifty point का डिफरेंस था कहाँ पे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के भीतर। लेकिन यहाँ पे देखो जडेजा, दीपक चहर और दीपक हुड्डा और, और लोकेश राहुल, बस यही प्लेयर ने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिखाया था। लो सिलेक्शन प्लेयर अंबाती रायडू ने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था और अगेन मार्कवुड ने अच्छा किया था। लेकिन अपने जो ग्रैंड लीग के अंदर सीवीसी थे कौन थे, मोइन अली और रवि बिश्नोई अपने चॉइस थे ना। और मैंने कहा था कि स्पिनर्स को आपको सीवीसी ट्राई करना है, चाहे कितने बड़े बैट्समैन क्यों ना हो, लेकिन आपको स्पिनर्स को ही सीवीसी करना है। या फिर जडेजा और रवि बिश्नोई कर लो, या फिर मोइन अली रवि बिश्नोई कर लो, ये आपके ऊपर डिपेंड करा है। या फिर Ravi Bishnoi captain vice captain Jadeja या फिर मोइन अली कर लो, बनेंगे स्पिनर ही कैप्टन। तो आज के मेन्यू पे क्या होगा कि बनेंगे बैट्समैन ही कैप्टन, चाहे मिचेल मार्श हो चाहे ओपोनेंट में आपके साई सुदर्शन ही क्यों ना हो। और अफ्रीकन प्लेयर आज के मैच में देखो अवेलेबल है दोनों टीम के लिए, मतलब कि नोकिया हो गए है ना, का किसके लिए, दिल्ली के लिए, और गुजरात के लिए आपके डेविड मिलर अवेलेबल है। तो देखो उनको शायद तब मौका मिलेगा दोस्तों, वो तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोनों टीम के लिए, तो स्लाइटली वो खेलेंगे। अब देखो किसके जगह खेलेंगे वो हम बता नहीं सकते, ठीक है। तो हम आते हैं अपने सॉफ्टवेयर पे अगेन नोट्स के ऊपर दोस्तों। तो दोस्तों नोट्स के ऊपर आ गए हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे थे गुजरात की प्लेइंग इलेवन की। तो देखो स्लाइटली यही प्लेइंग इलेवन रहेगी। अब देखो चेंजेस क्या हो सकते हैं, यदि इनको यदि इनको एक मतलब डेविड मिलर को खिलाना पड़ेगा तो अल्जारी जोसेफ, जोशुआ लिटिल है ना, और राशिद खान, ये तीन प्लेयर फॉरेन है, चौथा आपके डेविड मिलर आ सकता है दोस्तों, ठीक है ना। तो फिर है ना तीन बैट्समैन हो जाएंगे, तीन ऑलराउंडर हो जाएंगे, चार प्रॉपर बॉलर हो जाएंगे। तो ये अच्छी खासी एकदम बैलेंस टीम बन जाएगी गुजरात के लिए। तो इलेवंथ प्लेयर मेरे लिए यहाँ पे डेविड मिलर ही रहेंगे दोस्तों, ठीक है। यश दयाल बाहर हो जाएंगे और डेविड मिलर अंदर आ जाएंगे दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे हम बात करें, देखो अग्रेशन में देखो दोनों कैप्टन अग्रेशन वाले हैं। और यहाँ पे अपन बात करें दिल्ली की तरफ से, दिल्ली की तरफ से यही प्लेइंग इलेवन रहेगी और जो इलेवन प्लेयर रहेगा वो है मुकेश कुमार। अब देखो मुकेश कुमार ने लास्ट मैच में अच्छी बॉलिंग कराई थी, वो एक पावर प्ले बॉलर है दोस्तों। यदि आप मुकेश कुमार को ज़्यादा ही ट्राई कर रहे हो, मतलब कि पिक कर रहे हो ना, तब आपको स्लाइटली एक ओपनर को ड्रॉप करना पड़ेगा, या चाहे वो रिद्धिमान साहा हो चाहे आपके शुभमन गिल हो। स्लाइटली आप शुभमन गिल को ड्रॉप कर दो कि देखो रिद्धिमान शाह तो देखो सरफराज खान है, लास्ट मैच में इन्होंने चार नंबर पर बैटिंग की थी है ना, और इनके बाद में आए थे राइली रोसोवा। तो ऐसा भी हो सकता है कि आप सरफराज खान को पिक कर लो, रिद्धिमान शाह को ड्रॉप कर दो, दोनों कीपर ड्रीम टीम में नहीं रहेंगे। और मेरे को जानना लगता है आज के मैच में रिद्धिमान शाह फ्लॉप होंगे और सरफराज खान ड्रीम टीम में अंदर आ जाएंगे दोस्तों, ठीक है। और बैटिंग सेक्शन में से डेविड वार्नर, पृथ्वी शॉ, रोवमैन पॉवेल और राइली रोसो है, इन चार में से सिर्फ दो ही बैट्समैन को आपको सिलेक्ट करना है दिल्ली के लिए, इन दो से ज़्यादा सिलेक्ट नहीं करना है दोस्तों, ठीक है। मिचेल मार्श, अक्षर पटेल, इन दोनों में से भी एक ही ऑलराउंडर को सिलेक्ट करना है, दोनों के साथ में जा सकते हो। फिर आपको ना हार्दिक पांड्या जैसे प्लेयर को ड्रॉप करना पड़ेगा, है ना। क्यों करना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि हार्दिक पांड्या बैटिंग करते हैं नंबर पाँच पे और उसी समय बॉलिंग कराने आते हैं आपके अक्षर पटेल। अक्षर पटेल विकेट लेंगे तब हार्दिक पांड्या नहीं चलेंगे, नहीं तो फिर हार्दिक पांड्या चलेंगे तो अक्षर पटेल नहीं चलेंगे, सिंपल सी बात है। और मिचेल मार्श तो वन डाउन बैट्समैन है और प्योरली बैट्समैन है दोस्तों, बैटिंग पिच है पूरी टोटल बैटिंग पिच है। लास्ट मैच में मानते हैं कि मार्क वुड की पहली बॉल पे आउट हो गए थे वो, देखो पहली बॉल पे आउट होना कोई प्रेडिक्शन नहीं होती है, लेकिन वो बाई लक, वो बैड लक कह सकते हो, बैड लक से वो आउट हो गए थे। लेकिन आज के मैच में इनके अंदर पोटेंशियल है और मैं तो कहता हूँ यदि आप दिल्ली को फेवर कर रहे हो ना तो मिचेल मार्श सिंगल कैप्टन वाले प्लेयर बना दो, वाइस कैप्टन आप कुलदीप यादव को बना लो। और जिस टीम में देखो कुलदीप यादव का वाइस कैप्टन कर रहे हो ना, उसके अंदर है ना गुजरात के ओपनर पिक कर लो। और जिस टीम के अंदर आप खलील अहमद को वाइस कैप्टन कर रहे हो ना और चेतन सकारिया को वाइस कैप्टन कर रहे हो, तो उस टीम के अंदर है ना ओपनर है ना दिल गुजरात के, जैसे कि शुभमन गिल हो गए, साई सुदर्शन हो गए, वन डाउन पे जो भी खेले है ना, या फिर विजय शंकर जो भी खेले दोस्तों, उनको आपको ड्रॉप करना है जब आप पेसर को वीसी कर रहे हो। लेकिन आप जब स्पिनर्स को वीसी कर रहे हो तब आपको हार्दिक पांड्या, डेविड मिलर जैसे प्लेयर को ड्रॉप करना है। सिंपल सी बात है, समझने की कोशिश करो, ठीक है। प्लेइंग उनकी बातें हो चुकी है, पिच रिपोर्ट की अपन ने बातें कर ली है और पेसर और स्पिनर को बराबर हेल्प मिलती है अरुण जेटली मतलब दिल्ली के ग्राउंड के अंदर, तो दोनों मतलब बैलेंस है।
यहाँ पे एक स्पिनर एक पेसर ऐसा पिक करना, ऐसा पिक नहीं करना कि आप ना दिल्ली के चेतन सकारिया, खलील अहमद और मुकेश कुमार के साथ में जा रहे हो, ऐसे गलती नहीं करना है। आपको ना कुलदीप यादव के साथ में खलील अहमद और चेतन सकारिया दोनों में से एक को पिक करना है, फिर दोनों भी पिक कर सकते हो। दोनों तभी पिक करना जब आप ना दिल्ली के फेवर में टीम बना रहे हो। यदि आप राज गुजरात के फेवर में टीम बना रहे हो तो राशिद खान के साथ में मोहम्मद शमी ले लो, अल्जारी जोसेफ ले लो और जोशुआ लिटिल भी ले लो दोस्तों। जोशुआ लिटिल के अंदर बहुत ही अच्छा खासा पोटेंशियल है पावर प्ले के अंदर विकेट लेने का, प्लस ये डेथ ओवर के अंदर भी विकेट ले लेते हैं। और आपकी जो अल्जारी जोसेफ है वो ओनली फॉर डेथ ओवर के लिए जाना चाहते हैं। पावर प्ले के अंदर इन्होंने बहुत ही कम विकेट लिए हैं, तो अल्जारी जोसेफ को आप ड्रॉप कर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है जब इनकी टीम सेकंड बॉलिंग करे। फर्स्ट बॉलिंग में स्लाइटली देखो, आपको पता है फर्स्ट इनिंग के अंदर डेथ ओवर के अंदर विकेट गिरते हैं, है ना, तो ये सी बात है। और अपने कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं, अपने कैप्टन रहेंगे Wriddhiman Saha, David Warner, Hardik Pandya, Mitchell Marsh और मोहम्मद शमी, सारे सेफ पिक है। आप रिद्धिमान शाह की जगह ना शुभमन गिल भी पिक कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है। अपने वाइस कैप्टन रहेंगे शुभमन गिल, राइली रोसो, साई सुदर्शन। साई सुदर्शन की जगह आप डेविड मिलर को भी ट्राई कर सकते हो, राशिद खान और कुलदीप यादव। देखो भाई, देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, ये चीज़ आपको सब बताएंगे कि ये बैटिंग पिच है, बैटिंग पिच है, बैटिंग पिच है, लेकिन आपको नोट करने वाली बात क्या है कि आपको पता है लास्ट मैच, मतलब कि एक मैच होता है राजस्थान वर्सेस हैदराबाद के बीच में, वो एकदम टोटली बैटिंग पैराडाइज पिच था हैदराबाद में, जहाँ पे स्पिनर्स को ना के बराबर सपोर्ट मिलता है, लेकिन वहाँ पे कैप्टन कौन बने थे? युजवेंद्र चहल कैप्टन बने थे। कौन थे? एक लेग ब्रेक बॉलर थे और पूरी बैटिंग पैराडाइज पिच थी, पिच के अंदर कोई भी क्रैक नहीं था, फिर भी इन्होंने चार विकेट निकाले थे। क्यों निकाले थे दोस्तों? क्योंकि वहाँ पे राजस्थान ने बड़ा स्कोर कर दिया था और जो टीम चेस करने आती है ना, वो बड़ा स्कोर कभी कभार चेस कर लेती है, नहीं तो कोलेप्स होती है। तो आपको दोनों के फेवर में टीम बनानी है, मतलब एक तो चेस के फेवर में बनानी है, एक है ना कोलेप्स हो जाएगी। और जहाँ पे आप कोलेप्स करा रहे हो, जैसे कि भाई दिल्ली पहले बैटिंग कर रही है और गुजरात कोलेप्स हो रही है कि चेस नहीं होगा इससे, तब आपको कुलदीप यादव या फिर अक्षर पटेल दोनों में से कैप्टन कर दो, वाइस कैप्टन मिचेल मार्श या डेविड वार्नर को रख लो, बस सिंपल सिक्स टीम आपके लिए बन जाएगी। इसका उल्टा कर लो जब आप है ना दिल्ली को चेस करा रहे हो दोस्तों, ठीक है। टीम पार्टीशन की बात करें तो सिक्स फाइव सेवन फोर का ट्राई करना है, सेवन फोर जाओ, आसानी से टीम बन जाएगी आपकी। और क्रेडिट रेंज की बात करें तो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेता है स्मॉल लीग के लिए। ग्रैंड लीग के लिए बात करें तो दिल्ली को यदि आप फेवर कर रहे हो तो 84 की टीम बना लो, आपकी डिफरेंशियल टीम बन जाएगी ऑटोमेटिक, ठीक है। और यदि आप गुजरात को फेवर कर रहे हो तब आपको 87 पॉइंट हाफ की टीम बनानी है दोस्तों, स्लाइटली वो थोड़ी मतलब गुजरात के पास में थोड़े हाई क्रेडिट प्लेयर जैसे डेविड मिलर हो गए ना, तो इसलिए वो बदलाव कर सकते हो। कॉम्बिनेशन की बात करें one three two five, one two three five, मतलब कि थोड़ा <laughs> आपको पता है एक ओल्ड कॉम्बिनेशन है, एक न्यू कॉम्बिनेशन है, दोनों कॉम्बिनेशन के साथ में जाओ। देखो मेजरली क्या होता है कि आज फैंटेसी प्लेयर क्या करेंगे भाई, बैटिंग पिच बैटिंग करके मेजरली ज़्यादा बैट्समैन लेके आ जाते हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता है। जहाँ पे बैटिंग पिच होता है ना वहाँ पे बॉलर ज़्यादा आते हैं। क्यों आते हैं दोस्तों? क्योंकि देखो मेजरली मेरी बात ध्यान सुनो, क्या ओपनर वहाँ पे अच्छा कर लेते हैं, ठीक है, लेकिन फिर विकेट गिरते हैं ना तो बाद विकेट गुच्छे में विकेट गिरने लगते हैं, है ना। तब वहाँ पे मैं कहता हूँ कि आप स्लाइटली बॉलर के साथ ज़्यादा जाओ, लेकिन सी वी सी आप है ना बैट्समैन और बॉलर के कॉम्बिनेशन बनाओ। इसलिए मैं कहता हूँ आपको इसलिए कहता हूँ कि आपको ना मतलब कि बैटिंग पिच में भी है ना बॉलर को थोड़ा सपोर्ट करना चाहिए। तो अपन आते रहते हैं मैच के ऊपर दोस्तों। कहाँ पे गया दिल्ली वर्सेस आपका गुजरात, ये वाला मैच है ना। यहाँ पे फटाफट हम प्लेयर को सेलेक्ट कर लेते हैं जो कि लास्ट मैच में खेले थे। एक दो बदलाव होंगे, Shubman Gill, Warner, David Miller, Prithvi Shaw, Williamson तो आईपीएल से बाहर हो गए। इनकी जगह आप देखो डेविड मिलान भी आ सकते हैं, कोई भी आओ वो तो अभी अवेलेबल नहीं है, मतलब कि छोड़ो बात उनकी। रेले रोसो देखो भाई साई सुदर्शन भी खेले तो अच्छी बात है, लेकिन अभिनव मनोहर भी भाई बहुत ही क्वालिटी प्लेयर है दोस्तों। साई सुदर्शन, अभिनव मनोहर दोनों क्वालिटी प्लेयर है, मतलब कि अंडररेटेड प्लेयर है। जैसे तिलक वर्मा थे ना मुंबई के लिए, वैसे ही प्लेयर है दोस्तों, ठीक है। अभी तो हम जो प्लेयर लास्ट मैच में खेले थे ना उनको सिलेक्ट कर रहे हैं। पृथ्वी शॉ को कैसे निकाल दिया बाहर। हार्दिक पांड्या, मिचेल मार्श, अक्षर पटेल, राहुल तेवतिया और विजय शंकर, राशिद खान, शमी, कुलदीप यादव, अल्जारी जोसेफ और यश दयाल नहीं खेलेंगे। और देखो लुंगी एनगिडी भी साउथ अफ्रीका प्लेयर है, ये भी अवेलेबल है दिल्ली के लिए। अब देखो दिल्ली के लिए डाउट हो जाएगा वो किसको बाहर करे, राइले रोसो को बाहर करे, किसको बाहर करे, बस वही दिक्कत है। रेमन पॉल को बाहर करें, वो उनके ऊपर डिपेंड है। लिटिल हो गए, इलेवन प्लेयर हो गए। और दिल्ली के लिए दो प्लेयर कौन कौन बच गए, चेतन सकारिया बच गए और एक खान बच गए दोस्तों, ठीक है। तो ये ट्वेंटी टू प्लेयर हो गए दिल्ली के लिए। और कौन सा प्लेयर आ गया भाई दिल्ली के लिए, कोई नहीं है। तो हम यहाँ पे एडवांस सेक्शन का प्रयोग करेंगे दोस्तों। प्लेयर की देखो फिक्स प्लेयर की बात करें, यदि आप दिल्ली को फेवर करिए तो डेविड वार्नर, मिचेल मार्श और कुलदीप यादव और कुल खलील अहमद और अक्षर पटेल, ये पांच प्लेयर आप फिक्स कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप गुजरात को फेवर कर रहे हो, शुभमन गिल, हार्दिक पांड्या, राशिद खान और अल्जारी जोसेफ, इनको फिक्स कर लो और समी को भी फिक्स कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कैप्टन की बात करें तो रिद्धिमान शाह अपने कैप्टन रहेंगे, डेविड वार्नर रहेंगे, मिचेल मार्श, हार्दिक पांड्या और मोहम्मद शमी अपने कैप्टन रहेंगे। वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे रहेंगे रैले रोसो। भाई रैले रोसो को मैं ना स्लाइटली फेवर करता हूँ, लेकिन जब ओपोनेंट में रैले रोसो के ओपोनेंट में यदि लेफ्ट आर्म बॉलर होते हैं ना तब ये अच्छा नहीं करते हैं। शुभमन गिल और साई सुदर्शन, शुभमन गिल यहाँ पे रे, क्योंकि देखो ओपोनेंट में कौन है, गुजरात। गुजरात के पास में राशिद खान भी एक लेग ब्रेक बॉलर है और आपकी एक क्या है जोशुआ लिटिल, वो भी एक लेफ्ट आर्म बॉलर है दोस्तों। तो स्लाइटली रैले रोसो को दिक्कत कर सकते हैं। मैं मैं इनको मेरी रिस्क पे सी वी सी ट्राई कर रहा हूँ। कुलदीप यादव और राशिद खान दोनों टीम के बेस्ट स्पिनर है दोस्तों, तो स्पिनर्स को भी आप सी वी सी जरूर ट्राई करो करो। सबसे पहले हम गुजरात के फेवर में टीम बना लेते हैं, वो थोड़ी क्रेडिट अप कर देते हैं, एट्टी सेवन पॉइंट हाफ की बनाते हैं अपन गुजरात के फेवर में, eighty seven, eighty seven point five. Combination में दो रहेंगे, one three two five, one three two five, one two three five, one two, one two three five, ये दो कॉम्बिनेशन ट्राई करें। Number of team eleven team बना लेते हैं। ये सारी सारी टीम आपके गुजरात के फेवर में है दोस्तों, ठीक है। और यदि आप गुजरात के फेवर में कर रहे हो ना, तब आप है ना मिचेल मार्श को और कैप्टन हटा दो, सिर्फ गुजरात के ही सी वी सी ट्राई करो। ये तो क्या है, ये तो क्या कंबाइंड वीडियो है ना दोनों टीम के लिए, इसलिए आपको ना दोनों टीम से सी वी सी मिलेंगे, ठीक है। ये तो हो गई गुजरात के फेवर में, अब बनाते हैं अपन दिल्ली के फेवर में दोस्तों। तो हम दिल्ली के सेवन फोर वाला कॉम्बिनेशन ट्राई कर लेते हैं। दिल्ली के लिए अपन ने eighty three point eighty four की बात की ना, एट्टी फोर की अपन टीम बनाएंगे दिल्ली के लिए। दिल्ली के पास थोड़े स्लाइटली लो क्रेडिट प्लेयर है ना, इसलिए अपन क्रेडिट को डाउन कर रहे हैं दोस्तों। नंबर ऑफ टीम अपन इलेवन टीम क्रिएट कर लेते हैं। ये सारी सारी टीम क्रिएट हो चुकी है। अब आपको यही करना है कि जैसे देखो आप राशिद खान को वीसी कर रहे हो ना, तब आपको डेविड वार्नर को कैप्टन करना है। देखो राशिद खान एक्चुअल में ओवर कराने आते हैं आपके आफ्टर पावर प्ले, और वहाँ पे वार्नर और पृथ्वी शॉ पावर प्ले के अंदर बैटिंग करते हैं, तो आपके लिए अच्छी सी वी सी बन सकते हैं, ठीक है। ये सारी सारी टीम देख लो दोस्तों, आठ नौ दस ग्यारह, ये सारी सारी टीमें हो चुकी है। ये थोड़ी डिफरेंशियल टीम है। यहाँ पे आप ना सदा सरफराज खान की जगह है ना रिद्धिमान शाह को पिक कर लो, अच्छी टीम बन जाएगी दोस्तों, ठीक है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो, कमेंट करके जरूर बताइए दोस्तों वीडियो कैसा लगा। अभी रिसेंटली मैंने कमेंट पढ़े, बहुत ही अच्छे लगे। और जो भी अपडेट करना है ना आने वाली वीडियो के अंदर, वो भी बता दिया करो भाई आप ना ये चीज़ को छोड़ रहे हो, ये चीज़ भी हमें बताओ कि हमें हेल्पफुल हो जाए, मतलब ये टीम क्रिएट करते समय, तो वो भी आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगी दोस्तों, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।